नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग हनी कॉम पैड को डायरेक्ट आपके सामने साफ करने वाले हैं। इस cooler के बारे में मैं आपको पहले दिखा चुका हूं, तो चलिए फटाफट पीछे का मैंने पार्ट खोल लिया है। अब आप देख सकते हैं ये cooler अंदर से कितना गंदा है और मैंने आपको पहले बताया था कि इसकी हनी कॉम पैड की थिकनेस बहुत ज़बरदस्त है और इसकी टंकी भी आप देख सकते हैं एकदम काली रखी हुई है, मतलब इसमें पानी काफ़ी ज़्यादा जम गया है। तो यहाँ पर इस cooler का हम लोग एक एक पार्ट हर एक चीज़ साफ़ करने वाले हैं, बिल्कुल नया जैसा cooler कर देंगे क्योंकि अब ये गर्मियों में दोबारा खोलना ना पड़े इस वजह से। तो चलिए एक एक करके इसके सारे हनी कॉम पैड को निकाल, मैंने हनी कॉम पैड इसका निकाल कर रखा है। आप देख सकते हैं इसका एक भी ऐसा पोर्स नहीं है जो खुला हो, इसके ऊपर सारी मट्टी मड बहुत टाइट से जमा हो गया है। तो ये सारे हनी कॉम पैड को हम लोग खोल लेंगे और इनको खोलने के बाद एक एक करके सफाई करेंगे। पर मैंने हनी कॉम पैड निकाल लिया और आप इनकी भी गंदगी देख सकते हैं और क्लीन होने के बाद इसमें आपको बहुत डिफरेंस देखने को मिलेगा। एक एक करके सारे हनी कॉम पैड को मैंने एक सीरीज़ में लगा लिया है, जिससे जो मैं स्प्रे करूंगा उससे ये जो लिक्विड है वो बर्बाद ना जाए और सीधा हनी कॉम पैड के ऊपर हमारे इफेक्ट डाले। आप इसको ब्रश के माध्यम से भी कर सकते हैं। मेरे पास ये इंको की मशीन है, इसका आप अगर डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो इसका वीडियो आपको प्लेलिस्ट में देखने को मिल जाएगा। आज मैंने इसमें जो लिक्विड लिया है वो है हमारा एसिड, और इसको आप जो हार्डवेयर की दुकान होती है वहाँ से आप इसको टाइल क्लीनर के नाम से ले सकते हैं या इसको नमक तेजाब के नाम से भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। इसको बच्चों से दूर रखें और जब खुद यूज करें तो सेफ्टी का ध्यान ज़रूर रखिएगा, क्योंकि ये एसिड होता है, इससे आपके इचिंग की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। यहाँ पर जो मैं एसिड ले रहा हूँ इसको मैं अपनी स्प्रे मशीन के अंदर करीब एक बटे तीन क्वांटिटी में भर लेने वाला हूँ। और एक चीज़ का ध्यान जरूर रखिएगा, इसको डायरेक्ट अप्लाई मत करिएगा, क्योंकि डायरेक्ट अप्लाई करने से कुछ खास फ़ायदा देखने को नहीं मिलता है और हमें ज़्यादा क्वांटिटी की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए हम इसको थोड़ा सा न्यूट्रलाइज भी कर लेंगे, मतलब सेम क्वांटिटी हम इसमें पानी की मिला लेंगे, जिससे इसका जो इफेक्ट है, जो कवरिंग एरिया है वो बढ़ जाएगा और इससे हनी कॉम पैड के ऊपर भी हमारे ज़्यादा खराबी नहीं आएगी। तो अब हमारा ये एसिड तैयार हो गया है और आप साहब ऐसे ही अपने लिए इस एसिड को तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब फटाफट हम लोग अपने हनी कॉम पैड के पास चलते हैं और उसमें जमी हुई जो डस्ट देख रहे हैं आप लोग, इस डस्ट को पूरा क्लीन करते हैं। मतलब एकदम जाम हो चुका है हनी कॉम पैड। नॉर्मल कंडीशन में ऐसे हनी कॉम पैड फेंक दिए जाते हैं, पर हम लोग इसको अच्छे से क्लीन करेंगे और दोबारा से रीयूज करेंगे, क्योंकि अगर इसका एक भी पोर्स बंद रहा तो वो उतनी अच्छी कूलिंग और उतनी अच्छी हवा नहीं देता। और यहाँ पर तो करीब सत्तर परसेंट हनी कॉम पैड पूरा ब्लॉक है। अब यहाँ पर हम इसको एसिड डालना इसमें शुरू करते हैं और आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पर एसिड पड़ रहा है वहाँ वहाँ सारी मट्टी धीरे धीरे फूल जा रही है। प्रोसेस हम लोग पूरे हनी कॉम पैड पे इस एसिड को अप्लाई कर लेंगे। और अगर आपका हनी कॉम पैड एक बार में साफ़ ना हो तो ऐसी कंडीशन में आप इस पर दो बार एसिड को अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही चेहरा ज़रूर बांध लें, आँख पे सनग्लासेस लगा लें, गॉगल लगा लें, क्योंकि एसिड बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। मैं नहीं चाहूँगा और आप खुद नहीं चाहेंगे कि आपकी आँखों में ये जाए। इस वजह से अच्छे से अपने आप को पूरा कवर अप कर लीजिएगा और थोड़ी जो खुली जगह है वहाँ पर इस एसिड को अप्लाई करिए, क्योंकि इससे जो गैसेज निकलती हैं वो गैसेज निकल जाएं और इससे आपको किसी भी प्रकार का हार्म ना हो। तो चलिए इस पर धीरे धीरे पूरे में हम लोग एसिड अप्लाई कर लेंगे और ये ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट का आपका काम होने वाला है और अपने कम से कम आप हज़ार रुपये तक Honey Comb Pad के बचा लेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Honey Comb Pad की जितनी मट्टी थी वो सारी मट्टी फूल चुकी है। यहाँ पर आपको फेना फेना दिखाई पड़ रहा है। अब इसको फेने को हम लोग और थोड़ा दोबारा से मैंने अप्लाई कर दिया है कि जो थोड़ी बहुत गंदगी और है वो भी गंदगी यहाँ पर इसकी साफ़ हो जाए। ये मशीन थोड़ा सा ब्लॉक हो रही थी, इस वजह से मुझे इस मशीन को दोबारा से लगाना पड़ा इसका नोज़ल साफ़ करके, क्योंकि मैंने यूज करके इसको ऐसे ही रख दिया था। अब आप देख सकते हैं कि Honey Comb Pad की जो सारी मट्टी थी वो फूल चुकी है। अब मोस्टली पार्ट में जहाँ जहाँ मट्टी थोड़ी बहुत फंसी हुई है वहाँ पर हम लोग एक कोई छोटा ब्रश लेके, अगर आपके पास थोड़ा हार्ड ब्रश हो तो उससे आप साफ़ कर सकते हैं। मेरे पास उस टाइम हार्ड ब्रश नहीं था, इस वजह से मैं इसको ऐसे साफ़ कर रहा हूँ। और इसको साफ़ करने के बाद आप इसे धो लेंगे और आपके Honey Comb Pad एकदम साफ़ हो जाएंगे। अब हम लोग आ चुके हैं अपने cooler के पास और cooler पर जो डस्ट इतनी सारी जमा थी इसको भी, ये जो पानी जम जाता है इसको साफ़ कर लेते हैं, क्योंकि इससे कई बार जो ब्लॉकेज होते हैं, इसमें छेद होते हैं, वो ब्लॉकेज इसको कर देता है। इसलिए यहाँ पर भी हम लोग पूरी सेफ्टी के साथ अप्लाई करेंगे, जिससे जो इसमें जो मिट्टी जमा है, जो गंदगी जमा है, वो सारी फूल कर अलग हो जाए। और मैं यही सेम चीज़ मैं टंकी पर कर रहा हूँ, मैं पूरे cooler पर इसी चीज़ को अप्लाई कर दे रहा हूँ, जिससे हमारा cooler एकदम चमकता हुआ नया जैसा हो जाएगा दोस्तों। तो अगर आप भी आपके पास प्लास्टिक का cooler है और आपके यहाँ का पानी भारी है, मतलब पानी जम जाता है cooler पर या किसी भी चीज़ पर, तो आप इस एसिड का उपयोग कर सकते हैं। और स्टील की जो टोटियाँ होती हैं उन पर भी एसिड बहुत ज़बरदस्त काम करता है। कभी ट्राई करके देखिएगा, अगर आपकी पाइपलाइन जाम हो जाए या स्टील की टोटी जाम हो जाए तो आप ऐसी कंडीशन में इसको अप्लाई कर लेंगे तो फटाफट आपकी वो टोटी और वो हर एक चीज़ साफ़ हो जाएगी जहाँ पर मट्टी जमा हुई है। अब आप देख सकते हैं आपके सामने पेश हैं जो Honey Comb Pad को मैंने यहाँ पर धो दिया था। अब यहाँ पर देखिएगा कि Honey Comb Pad का हर एक पोर्स अच्छे से साफ़ हो गया है। कहीं पर जहाँ ज़्यादा मट्टी थी वहाँ पर आपको थोड़े थोड़े से ब्लैक स्पॉट देखने को मिल सकते हैं, पर ओवरऑल ज़्यादातर Honey Comb Pad करीब 70 से 80% Honey Comb Pad हमारा क्लीन हो चुका है। अब हम लोग इसको धीरे से पूरा सेट कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको टेस्ट करके भी दिखाने वाला हूँ कि कितनी ज़बरदस्त ये एयर फ्लो के साथ काम करता है। कोई वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब यहाँ पर हम लोग cooler का जो एक तरफ का हम लोगों ने पैड निकाला था, क्योंकि एक साइड में इस cooler की Honey Comb Pad ज़्यादा गंदा था, दूसरे साइड इतनी गंदगी नहीं थी, तो मैंने एक साइड का ही यहाँ पर जो इसका पैड था वो निकाला था। अब उस पैड को बहुत ही अच्छे से और सावधानी से कस देंगे और हनी कॉम पैड फटना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब हनी कॉम फट फट जाता है तो उससे कई सारी दिक्कत आ जाती है कि वो सही से लग नहीं पाता है। ऐसे में हम लोग हैं, मैंने एक तरफ का पैनल लगाने के बाद अपने cooler को टेस्ट करके देखा कि cooler में कोई टेक्निकल फॉल्ट तो नहीं आ गई है, चूहे ने कुछ तार वार तो नहीं काट दिए, पर cooler एकदम फिट था। तो मैंने पीछे वाला पैनल भी इसमें इंस्टॉल कर दिया। सेट हो चुका है और अब आप देख सकते हैं ये cooler हमारा स्टार्ट हो चुका है और ये ज़बरदस्त हवा दे।